अगर तुम लोग एक gaming channel स्टार्ट करने की सोच रहे हो तो ये वीडियो तुम्हारी जिंदगी बदलने वाली है। कैसे, अभी बताता हूँ। सीधा पॉइंट पे आते हैं। अगर तुम लोग एक gaming channel स्टार्ट करने की सोच रहे हो जिसके अंदर तुम रिकॉर्डेड गेम प्लेज या फिर लाइव स्ट्रीम करोगे किसी प्लेटफॉर्म के ऊपर जैसे यूट्यूब या फिर ट्विच, तो तुम लोगों को जरूर पता होगा कि अपना गेम प्ले रिकॉर्ड और कैप्चर करने के लिए तुम्हें एक हार्डवेयर कंपोनेंट की जरूरत होती है जिसका नाम होता है capture card. अब capture card अलग अलग तरीके के और अलग अलग ब्रांड्स के थ्रू आते हैं, क्योंकि ये ब्रांड्स काफी बड़े हैं एंड काफी प्रीमियम है, तो इनके जो प्रोडक्ट्स हैं उनकी जो कीमत है वो भी प्रीमियम ही होती है। अगर आपको अपनी प्ले स्टेशन 4 की फुटेज रिकॉर्ड करनी है अपने गेमिंग पीसी के अंदर तो आपको मिनिमम तेरह हजार रुपए तो खर्चने ही पड़ेंगे। पर तुम लोगों को कैसे लगेगा अगर मैं तुमसे कहूं कि ये जो मेरे हाथ में छुटकी सी चीज है ये सिर्फ हजार रुपए की आती है एंड ये सारे के सारे काम बिल्कुल वैसे ही करवाती है जितने भी मैंने अभी प्रोडक्ट्स के नाम लिए हैं। तो ये छोटा सा कंपोनेंट जो आप मेरे हाथ में देख रहे हो इस वक्त, ये और कुछ नहीं बल्कि ये capture card ही है। बट फर्स्ट ऑफ ऑल ये बता देता हूं कि ये capture card 1080p at 60 footage को आपके पीसी में अच्छे से रिकॉर्ड करवा देगा, फिर चाहे वो फुटेज आपके कैमरा से निकल रही हो या फिर आपके gaming console से। एंड इसको मंगाने से पहले मैंने जब भी अमेजॉन या फिर फ्लिपकार्ट के ऊपर capture card सर्च किया है ना, तो ये मेरी रिकमेंडेशन में ज़रूर आता है, मतलब सर्च करते ही ये चीज़ ज़रूर सामने आती है। बट मैंने कभी भी इस चीज़ को इतना तवज्जो नहीं दिया, इतनी इंपॉर्टेंस नहीं दी, ये सोचकर कि यार जो काम दस हज़ार बीस हज़ार की चीज़ कर रही है वो ये हज़ार या फिर पाँच सौ रुपये की चीज़ कैसे कर पाएगी। पर यूट्यूब पर एक वेस्टर्न क्रिएटर है जिसका नाम है EposVox एंड मैं उसको काफ़ी टाइम से फॉलो करता हूँ। तो उसने काफ़ी टाइम पहले इस चीज़ के ऊपर एक डेडिकेटेड वीडियो बना रखी है कि कैसे ये बाकी महंगे capture card से ज़्यादा बढ़िया चीज़ है अगर हम इसकी ग्रेट वैल्यू फॉर मनी वाले फैक्टर को ध्यान में रखें तो। So a huge shout out to EposVox इस चीज़ की स्पेशल वीडियो बनाने के लिए एंड मुझे इंस्पायर करने के लिए कि मैं इस चीज़ को परचेज करूं। एक और पॉइंट मैं पहले ही क्लियर कर देता हूं कि क्योंकि इसके साथ किसी बड़े ब्रांड का नाम नहीं जुड़ा हुआ है जैसे कि एलगाटो या फिर एवर मीडिया का, तो इसके साथ आपको सपोर्ट बिल्कुल भी नहीं मिलेगा, मतलब कि वारंटी भी नहीं मिलेगी, आफ्टर सेल सर्विस भी नहीं मिलेगी। एंड स्पेसिफिकली ये जो मैंने लिया है इसी का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में छोड़ दूंगा, क्योंकि मैंने दो मंगवाए हैं, एक फ्लिपकार्ट से, एक जो मेरे पास यहाँ पर है, और एक अमेजॉन से जो ये वाला है। तो जो अमेजॉन से मैंने मंगवाया है ना वो मुझे बेटर प्रोडक्ट लगा है, उसका रीजन क्या है वो भी मैं आगे वीडियो में बताऊंगा। बट अगर तुम ये वाला प्रोडक्ट भी खरीदते हो जो मैंने नीचे लिंक दिया है उसको यूज करके, तो भी कोई गारंटी नहीं है कि तुम्हें यही वाला मिलेगा, हो सकता है तुम्हें ये वाला मिल जाए। तो अब मैं तुम्हें इस चीज को यूज करके दिखाता हूँ अपने कैमरा के साथ भी और अपनी PS4 Pro के साथ भी। तो फर्स्ट ऑफ ऑल तुम लोग देख सकते हो कि मैं इस वक्त अपने OBS के अंदर हूँ एंड यहाँ पर मैंने फेस कैम जो है वो अपने वेब कैम से शूट किया हुआ है एंड मैंने अपनी ps4 को भी स्विच ऑन कर दिया है, तो ये चीज ऑन है यहाँ पर। तो मैंने अपनी ps4 की HDMI को उस USB capture card के अंदर लगा दिया है। तो OBS में किसी भी सीन के अंदर जाने के बाद आपको यहाँ पर सोर्स ऐड वाला प्लस आइकन दबाना है एंड उसके बाद वीडियो कैप्चर डिवाइस चूज करना है। तो आप देख सकते हो कि इसका जो बाय डिफॉल्ट डिवाइस सिलेक्ट हुआ हुआ है वो मेरा वेबकैम ही हुआ पड़ा है। तो उसको मैं यहाँ पर चेंज करके सेकंड ऑप्शन जो आ रहा है USB video, उसको चूज जैसे ही करूंगा, टना, यहाँ पर मेरी PS4 Pro की फुटेज कैप्चर होनी शुरू हो चुकी है। बट आपकी रेजोल्यूशन और फ्रेम रेट्स इतने ही कैपिंग पे रहेंगे, यानी कि आप फुल HD और 60 FPS वाली फुटेज से ज्यादा नहीं कैप्चर कर पाओगे। बट कम ऑन, हम सिर्फ हजार रुपए की बात कर रहे हैं, तो I think उस हिसाब से तो ये काफी great value for money product हो जाता है। अब आप देख सकते हो कि मैं यहाँ पर अपनी PS4 का जो रिमोट है वो ऑपरेट करूंगा तो मैं इसको सिंपली ऑपरेट कर सकता हूँ एंड लॉग इन कर लेता हूँ अपने अकाउंट के अंदर। एंड जब तक गेम स्टार्ट होती है मैं तुम लोगों को ये बता देता हूँ कि ये जो फ्लिपकार्ट से मैंने मंगवाया है उसको मैं थोड़ा सा इन्फीरियर क्यों कह रहा हूँ, थोड़ा सा बेकार क्यों कह रहा हूँ जो अमेज़न वाला है उससे। बेसिकली इस वाले के थ्रू मैं अपने सोर्स की ना ऑडियो कैप्चर नहीं कर पा रहा हूँ, बट जो मैंने इस वक्त लगा रखा है वो मेरी ऑडियो भी कैप्चर कर पा रहा है। और अगर मैं लेटेंसी की बात करूँ ना तो भाई वो भी मुझे अभी तक तो फील नहीं हुई है। मैं इसको लगभग पूरा एक दिन यूज कर चुका हूँ। तुम देख सकते हो यहाँ पर मैं यहाँ पर गन यूज कर रहा हूँ और ऐसा नहीं है कि मैं यहाँ पर ट्रिगर प्रेस कर रहा हूँ तो उसके थोड़ी देर बाद यहाँ पर एक्शन लिया जा रहा है। जैसे ही मैं यहाँ पर ट्रिगर प्रेस कर रहा हूँ, are to press कर रहा हूँ, इमीडिएटली मुझे वहां पर गन की गोली जो है वो फायर होती हुई दिख रही है। बट एक चीज नोट करने वाली है कि मैं अभी तक इन दोनों को साथ में यूज नहीं कर पाया हूँ। एंड अगर मैं ये दो एक साथ इंसर्ट कर देता हूँ अपने पीसी के अंदर तो ओबीएस बहुत अजीब सा रिएक्ट करने लग जाता है एंड वो ये सेंस नहीं कर पाता कि कौन सा जो यूएसबी capture card है वो किस काम के लिए मैं यहाँ पर इंसर्ट कर रहा हूँ। तो इसीलिए मैं ये एडवाइस नहीं करूंगा कि ये दो या फिर तीन आप यूज करो एक साथ अलग अलग सोर्सेज के लिए। तो ये तो हो गई ps4 Pro की फुटेज की बात। एंड अब मैं तुम लोगों को कैमरा के थ्रू रिकॉर्ड करके दिखाता हूँ। बट एक चीज ध्यान रखनी पड़ेगी कि तुम्हारे कैमरा के अंदर एक मिनी HDMI port होना चाहिए और उसके साथ साथ वो एक क्लीन सिग्नल आउटपुट करने के कैपेबल होना चाहिए। यहाँ पर मेरा कैमरा जो है वो रिकॉर्ड कर रहा है, ना कि मेरा वेबकैम। एंड अब आप देख सकते हो गाइस ऊपर वेबकैम आ रहा है और ये कैमरा की फुटेज है।
तो अब जो तुम ऑडियो सुन रहे हो वो मेरे कैमरा में रिकॉर्ड हो रही है। यहाँ पर मैंने एक्सटर्नल माइक लगा रखा है अपने कैमरा से एंड उसके थ्रू ये ऑडियो कैप्चर हो रही है एंड मेरे पीसी में रिकॉर्ड भी हो रही है। All thanks to this thousand rupees का capture card. सो एक बार तुम लोग भी डेफिनेटली नीचे कमेंट करके मुझे बताना कि तुम लोगों को भी इतना ड्रास्टिक चेंज लग रहा है, क्वालिटी बेटर लग रही है ऑडियो और वीडियो दोनों की या फिर नहीं, या फिर मैं ही सिर्फ हज़ार रुपये खर्च करके बहुत खुश हो रहा हूँ अपना। अब मैं यहाँ पर तुम लोगों को एक गेम भी खेल कर दिखाता हूँ, क्योंकि ऑब्वियसली जब आप ये फेस कैम रिकॉर्ड करोगे तो वो जनरली इतना होगा, ठीक है ना, बहुत बड़ा नहीं होता है फेस कैम कभी भी।
ओके, तो गाइस तुम लोग देख सकते हो अब हम एक गेम के अंदर हैं जो कि है रेड डेड रिडेम्पशन 2 एंड ये हम खेल भी रहे हैं और हमारा गेम प्ले भी रिकॉर्ड हो रहा है, साथ साथ हमारी ऑडियो हमारे कैमरे के थ्रू कैप्चर हो रही है। एंड हाँ, एक और चीज़, मुझे पता है कि मेरी फुटेज के ऊपर मेरे फेस के आसपास ये ऑटो फोकस वाला जो स्क्वायर है वो आ रहा है। इसको हटाने का भी एक तरीका है। एक तो ये कि आप जो अपना ऑटो फोकस है कैमरा के अंदर वो ऑफ कर दो, जैसे मैं अभी करके दिखाता हूँ आपको, तो आपको मैनुअल फोकस पर रिलाई करना पड़ेगा एंड आपको एक सर्टन डिस्टेंस पर ही बैठना पड़ेगा। बट एक ऐसा तरीका भी है जिसकी मदद से आप ऑटो फोकस भी यूज कर पाओगे, बट उसके लिए आपको अपने कैमरा के अंदर एक कस्टम ओएस, एक कस्टम फर्मवेयर फ्लैश करना पड़ेगा। So this is it guys, आज की वीडियो के लिए इतना ही। मुझे लगता है तुम लोगों को ये वीडियो काफी काम की लगी होगी। अगर ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज हिट लाइक, एंड अगर नए हो और ऐसा ही कंटेंट देखना चाहते हो तो सब्सक्राइब कर लो चैनल को। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए आडियोस।